हेलो फ्रेंड, आज के इस सेशन में हम Bowen's Reaction Series के बारे में दोस्तों डिस्कशन करेंगे। Bowen's Reaction Series क्या है, इसका सिग्निफिकेंस क्या है। तो चलिए दोस्तों Bowen's Reaction Series के बारे में आगे ब-, बढ़ते हैं। तो एन एल बाउंस एक साइंटिस्ट थे दोस्तों अमेरिका में, एन एल बाउंस दोस्तों 1921 में ये दोस्तों सिलिकेट मेल्ट के ऊपर स्टडी कर रहे थे। तो स्टडी करने के बाद उनने कुछ, अ, एक सीक्वेंस ऑफ Crystallization Series मिला दोस्तों, जैसे कि एक सिलिकेट मेल्ट दोस्तों magma चैम्बर है, ओके, magma चैम्बर में देखे कि पहले एमजी रिच mineral crystallize कर रहा है, उसके बाद दोस्तों, अ, जितना भी टेम्परेचर ड्रॉप डाउन कर रहा है उतना रॉक में दोस्तों सिलिका कंटेंट बढ़ रहा है। तो दोस्तों ये जो सीक्वेंस एन एल बाउंस ने मतलब कि, अ, डिस्कवर किए दोस्तों, इस सीक्वेंस को हम क्या बोलते हैं दोस्तों, Bowen's Reaction Series। ओके, तो Bowen's Reaction Series क्या है दोस्तों, 1921 में एन एल बाउंस एक साइंटिस्ट थे, तो इन्होंने बताया कि एक magma चैम्बर को जब कूल डाउन होता है दोस्तों, एक सीक्वेंस में mineral formation करते हैं दोस्तों। पहले एमजी रिच mineral formation होता है, later on temperature drop down जितना करेगा दोस्तों उतना ही रॉक में और magma में सिलिका composition दोस्तों बढ़ेगा दोस्तों। ओके, तो यही था दोस्तों, ये एक सीक्वेंस बनाए थे डिफरेंट डिफरेंट एमजी रिच का। पहले जो बनता था मिनरल उसको ओलिविन बोलने लग गए, ओलिविन के बाद दोस्तों जितना भी टेम्परेचर ड्रॉप डाउन करता गया तो एमजी कंटेंट रॉक में डिक्रीज करता गया। ओके, उसके बाद दोस्तों सिलिका रॉक बनता गया लेटर स्टेज में। ओके, जितना आप टाइम दोगे उतना सिलिकेट रिच रॉक आपको देखने को मिलेगा इन सीक्वेंस में। ओके, इनिशियली आपको एमजी रिच मिनरल देखने को मिलेगा। तो ये जो रिएक्शन सीरीज है दोस्तों, इसको हम Bowen's Reaction Series बोलते हैं। तो थोड़ा थ्योरी देख लेते हैं दोस्तों। डॉक्टर एन एल बाउंस एक अमेरिकन साइंटिस्ट जिन्होंने कि Crystallization Sequence के बारे में दोस्तों स्टडी कर रहे थे। ओके, लैबोरेटरी में स्टडी कर रहे थे दोस्तों। ओके, ये क्या इन्होंने ऑब्जर्व किया कि crystallization and relation of different mineral, जो कि दोस्तों crystallization and, uh, relation different magma, जैसे ही दोस्तों एक मेल्ट में दोस्तों टेम्परेचर ड्रॉप डाउन करता है तो different different rock type formation होते हैं। इन्होंने दोस्तों पूरा गौर से उसको ऑब्जर्व किया। ओके, इस चैम्बर पे दोस्तों टेम्परेचर आप ड्रॉप डाउन कर लेते हैं तो यहाँ पे जो magma होगा दोस्तों ये क्या करेगा, magma को टेम्परेचर अगर ड्रॉप डाउन करने से magma solidify कर जाएगा दोस्तों। ओके, ये जो सॉलिडिफिकेशन हो रहा है दोस्तों इनके बारे में इनका काम चल रहा था। ओके, ही डिफाइंस, इन्होंने ये जो सीक्वेंस को ऑब्जर्व कर रहे थे दोस्तों, solidify कैसे हो रहा है, Crystallization Sequence को दोस्तों ऑब्जर्व जो कर रहे थे दोस्तों, इन्होंने देखे कि एक magma चैम्बर पे पहले crystallization में एक रॉक formation होता है दोस्तों, उसके बाद इसी रॉक के साथ magma चैम्बर का जो मेल्ट होता है रिएक्शन करके डिफरेंट डिफरेंट टेम्परेचर के हिसाब से दोस्तों रॉक बनाता है। ओके, तो इन्होंने बताया दोस्तों, he defines the reaction principle which illustrate how a magma solidify as a single rock type. पहले जो magma होता है दोस्तों ये solidify करता है और सिंगल रॉक टाइप देता है एंड कभी-कभी क्या होता है कि मल्टीपल रॉक टाइप भी दे देता है दोस्तों। पहले ये ओलिविन बनाता है, ये पहले क्या बनाता है दोस्तों, ओलिविन, उसके बाद दोस्तों आ, मतलब कि pyroxene, उसके बाद दोस्तों amphibole. ओके, आपको यहाँ पे सिंगल रॉक टाइप देखने को मिल सकता है और मे बी आपको मेनी रॉक टाइप भी देखने को मिलता है। जनरली आपको मेनी टाइप ऑफ रॉक यहाँ पे देखने को मिलेगा। Okay, he found two sequence of mineral series which are regarded as the normal order of crystallization. इन्होंने सभी, लगभग सभी magma चैम्बर को स्टडी किया दोस्तों और देखा कि दो ही sequence of rock type formation हो रहा है magma चैम्बर पे। ओके, पहले उन magma चैम्बर पे ओलिविन बन रहा है, ओलिविन के बाद दोस्तों pyroxene बन रहा है, pyroxene के बाद amphibole, amphibole के बाद बायोटाइट। ओके, ये एक सीरीज है दोस्तों, इसमें दोस्तों plagioclase सीरीज है। उन्होंने दोस्तों दो मतलब कि रॉक टाइप का रॉक टाइप formation series उनको मिला दोस्तों। He found two sequence of mineral which are regarded as the normal order of crystallization. तो ये जो उनको जो सीरीज मिला दोस्तों, ये सीरीज बावेंस, एनएल बावेंस ने मतलब कि डिस्कवर किए थे, तो उनके हिसाब से this series of crystallization of mineral is known as Bowen's reaction series. Okay, ये Bowen's reaction series है, जो सीरीज पहले मतलब magma चैम्बर स्टोरी क्या है दोस्तों, magma चैम्बर दोस्तों बहुत ही हाई हीट पे है, तो magma चैम्बर का दोस्तों टेम्परेचर ड्रॉप डाउन कर रहा है, तो पहले यहाँ पे क्या बनेगा दोस्तों, ओलिविन बनेगा, pyroxene, amphibole, बायोटाइट, ऑर्थोक्लेज। ये जो सीक्वेंस ऑफ सीरीज आपको देखने को मिल रहा है, जहां पे एक सीक्वेंस में mineral formation हो रहे हैं, ये सीरीज को हम क्या बोलते हैं दोस्तों, Bowen's reaction series. दोस्तों इसका दो, दो सीरीज है, ये एक सीरीज है और ये एक सीरीज है, इसको हम plagioclase सीरीज बोलते हैं दोस्तों। ओके, बावेंस ने क्या बताया दोस्तों, he suggest that a mineral form at an early stage would react with the liquid part of the melt to form a new mineral which will be stable in the prevailing condition. दोस्तों, दोस्तों इन्होंने क्या बता रहे हैं दोस्तों, पहले क्या बनता है दोस्तों, एक magma चैम्बर पे टेम्परेचर ड्रॉप डाउन अभी कर रहा है। ओके, टेम्परेचर ड्रॉप डाउन कर रहा है, तो यहाँ पे दोस्तों ओलिविन पहले बन, बन रहा है, ओलिविन तो बन रहा है, लेकिन दोस्तों ओलिविन बन चुका है और magma चैम्बर पे कुछ तो दोस्तों यहाँ पे लिक्विड तो रहेगा ना। पहले क्या हो गया, magma नीचे पे crystallize हो गया दोस्तों, ये ओलिविन बन, बन गया, लेकिन magma पे टेम्परेचर तो अभी भी है, उसके कारण कुछ मटेरियल molten state में अभी भी रहेंगे। तो ये रॉक, ये जो आप ग्रीन कलर वाला देख रहे हो दोस्तों, ये वाला पार्ट लिक्विड के साथ दोस्तों रिएक्ट करेगा और दोस्तों pyroxene बनाएगा। ओके, पहले ओलिविन बन गया, ओलिविन दोस्तों लिक्विड के साथ रिएक्ट करेगा। ओलिविन का composition क्या है, M G two S I O four. ये दोस्तों लिक्विड में क्या है दोस्तों, सिलिका रिच होते हैं। ओके, तो ये क्या बनाएगा दोस्तों, M G two S I two O six. देखिए दोस्तों ये pyroxene का composition है। जितना जितना टेम्परेचर ड्रॉप डाउन करता जाएगा दोस्तों, उतना उतना magma में सिलिका बढ़ता जाएगा और नीचे जितना टेम्परेचर कम करेंगे दोस्तों, सिलिका उतना ही आपको ज्यादा मिलने लगेगा।
ओके, तो he suggest that a mineral form at an early stage would react with the liquid portion of the melt to form a new mineral. Olivine पहले बन गया, उसके बाद जो भी लिक्विड था लिक्विड के साथ ये मिल जाता है, उसके बाद दोस्तों ये pyroxene बनाता है, इसका मतलब यही है। ओके, तो in this series there are two branches. जो Bowen's Reaction Series देखोगे दोस्तों आपको यहाँ पे दो ब्रांचेस देखने को मिलेगा, ये एक ब्रांचेस और ये दूसरा ब्रांचेस। ओके, तो एक ब्रांचेस में क्या हो रहा है दोस्तों, आपको एक ब्रांचेस में देखने को मिलेगा ये दोस्तों आपका ओनली स्ट्रक्चर भी चेंज हो रहा है दोस्तों, कंपोजिशन भी चेंज हो रहा है। ओके, यहाँ पे दो ब्रांचेस आपको, ये ए ब्रांचेस है, ये दोस्तों आपका बी ब्रांचेस है। दोस्तों ए ब्रांचेस में क्या है कि आपको यहाँ पे स्ट्रक्चर भी चेंज हो रहा है दोस्तों और कंपोजिशन भी, बट यहाँ पे स्ट्रक्चर दोस्तों चेंज नहीं होता है, ओनली आपका कंपोजिशन ही चेंज होता है। ओके, तो दोस्तों Bowen's Reaction Series में दोस्तों क्या होता है कि दो सीक्वेंस आपको देखने को मिलता है। एक सीक्वेंस में दोस्तों जो पहला वाला सीक्वेंस है, ये वाला सीक्वेंस है, आपको यहाँ पे स्ट्रक्चर चेंज नहीं होगा, सॉरी स्ट्रक्चर चेंज होगा एंड कंपोजिशन भी चेंज होगा। यहाँ पे दोस्तों कंपोजिशन तो चेंज होगा बट स्ट्रक्चर चेंज नहीं होगा दोस्तों। ओके, तो जहां पे दोस्तों both structure and composition change हो रहा है, इसको हम डिसकंटिन्यूअस रिएक्शन बोलते हैं और इसको दोस्तों हम Continuous रिएक्शन बोलते हैं दोस्तों। ओके, दिस टू सीरीज, जो भी continuous series and discontinuous series, this two series converge and inverge into single phase. दोस्तों ये यहाँ पे नीचे की टेम्परेचर में मिल जाते हैं दोस्तों, सिंगल स्टेज में मिल फेज में मिल जाते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे वो कन्वर्ज हो जाते हैं। ओके, और यहाँ पे आपको quartz will be the final product. Okay, तो ये आपका Bowen's Reaction Series हो गया। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे देखते हैं, the entire system of sequence is particularly term as Y reaction series, क्योंकि वाई शेप में दोस्तों होता है तो इसको हम क्या बोलेंगे दोस्तों, वाई रिएक्शन सीरीज। ये एक सीरीज है, ये एक सीरीज है, ये दोस्तों फाइनल प्रोडक्ट क्या होता है, क्वार्ट्ज होता है दोस्तों। ओके, तो इसको हम क्या बोलेंगे कि वाई रिएक्शन सीरीज। जनरली आपको बासाल्टिक magma में आपको ये सब देखने को मिलेगा दोस्तों। बासाल्टिक magma, एक magma चैम्बर यही है दोस्तों। ओके, इस magma चैम्बर पे बहुत हाई 5000 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर आप समझ लीजिए। उसके बाद टेम्परेचर ड्रॉप डाउन करेगा, जो पहला मटेरियल बनेगा दोस्तों ये आपका यहाँ पे दोस्तों ओलिविन बनेगा। ओलिविन का ग्रीन कलर होता है, लेकिन मैंने यहाँ पे रेड कलर दे दिया। तो पहला मिनरल जो बनेगा दोस्तों ओलिविन बना, लेकिन टेम्परेचर ड्रॉप डाउन कर, कर रहा है दोस्तों। टेम्परेचर जब ड्रॉप डाउन करेगा 1000 डिग्री हो जाएगा, तो ये जो ओलिविन तो उस टाइम में स्टेबल नहीं रह पाएगा, ओलिविन तो बन चुका है, लेकिन ओलिविन का कंपोजिशन क्या होता है, M G two S I O four.
ओके, लेकिन magma में क्या है दोस्तों, एस आई ओ टू बहुत ज्यादा है, एम जी परसेंटेज यहाँ पे घट रहा है। तो जैसे ही टेम्परेचर और ड्रॉप डाउन करेगा दोस्तों, ये M G S I O four के साथ S I O two react करेगा और क्या बनाएगा दोस्तों, आपका यहाँ पे pyroxene बनाएगा दोस्तों। ये आपका क्या बनेगा दोस्तों, pyroxene बनेगा। और दोस्तों और भी टेम्परेचर ड्रॉप डाउन करेगा, ये pyroxene दोस्तों और भी एस आई ओ टू के साथ रिएक्ट करेगा तो आपको क्या देखने को मिलेगा, amphibole देखने को मिलेगा। ओके, तो ऐसा ऐसा रिएक्शन चलता जाएगा दोस्तों। Okay, this temperature range of Bowen's reaction series has been work out is 1150 degree Celsius to 573 degree Celsius. दोस्तों ये लैबोरेटरी में रिसर्च कर रहे थे तो इनका मैग्मेटिक जो टेम्परेचर लिए थे दोस्तों इनके बीच में रहा, लेकिन ओरिजिनली आपको भी पता है ओलिविन बहुत ही ग्रेट टेम्परेचर में formation होता है। तो इनिशियल जो magma चैम्बर में formation होने वाला मिनरल क्या है दोस्तों, ओलिविन, जो कि बहुत ही हाईली एमजी रिच है। ओके, तो एमजी ओलिविन पहले formation होता है दोस्तों, लेटर ऑन एफी ओलिविन आपको देखने को मिलेगा। लेटर ऑन दोस्तों ओलिविन के बाद दोस्तों आपको pyroxene देखने को मिलेगा, pyroxene देखने को मिलेगा। उसके बाद दोस्तों टेम्परेचर ड्रॉप डाउन करेंगे तो आपको यहाँ पे amphibole देखने को मिलेगा उस magma चैम्बर में, amphibole. लेकिन यहाँ पे दोस्तों साइमल्टेनियसली crystallization हो रहा है ओलिविन के साथ। दूसरे भाग में दोस्तों आपको क्या मतलब formation हो रहा है, अनर्थाइट formation हो रहा है, अनर्थाइट भी formation हो रहा है दोस्तों। ये जनरली सी ए रिच होता है। ओके, ये ओलिविन ग्रुप का नहीं होता है, ये एक मिनरल, ये एक मिनरल दोस्तों। ओके, मतलब कि इसको हम पूरा अल्ट्रा बासाल्टिक रॉक बोलते हैं दोस्तों। ओके, ये दोस्तों आपका amphibole बन रहा है, इसके साथ amphibole बायोटाइट बनेगा दोस्तों, बायोटाइट जितना टेम्परेचर ड्रॉप डाउन करेगा। और दोस्तों और भी अगर टेम्परेचर, टेम्परेचर ड्रॉप डाउन कर, कर गया तो के feldspar बनेगा दोस्तों, के feldspar बनेगा, अनॉर्थाइट। उसके बाद दोस्तों बायोटोनाइट, लाब्राडोराइट, देन आपका अंडेसाइट, ओलिगोक्लेज और दोस्तों अल्बाइट। यहाँ पे देख चुका हूँ, फिर भी यहाँ पे दोस्तों यहाँ पे ये के feldspar पे ये दोस्तों कन्वर्ज कर रहे हैं। उसके बाद आपको फाइनल प्रोडक्ट क्या मिलेगा दोस्तों, मस्कोवाइट क्वार्ट्ज मिलेगा दोस्तों। ओके, तो यही था दोस्तों। लेकिन यहाँ पे दो सीक्वेंस आपको जो मिल रहा है दोस्तों, ओके, जो एमजी एफई सीरीज आप देख रहे हो, जो ओलिविन pyroxene amphibole वाला सीरीज है दोस्तों, ये आपका Discontinuous reaction series है। और यह दोस्तों आपका मतलब कि ये आपका दोस्तों Continuous reaction series है। क्यों दोस्तों, यहाँ पे आपको बहुत स्ट्रक्चर एंड composition चेंज होता हुआ नजर आएगा। Discontinuous series में क्या होता है दोस्तों, बहुत structure and composition चेंज होता है दोस्तों। लेकिन आपको Continuous Reaction Series में ओनली composition चेंज होता है, composition चेंज होता है, लेकिन स्ट्रक्चर विल रिमेन सेम, बस इतना ही। तो चलिए दोस्तों हम Discontinuous Reaction Series के बारे में यहाँ पे डिस्कशन करेंगे। ये सीरीज के बारे में पहले पढ़ेंगे, उसके बाद इसके बारे में पढ़ेंगे दोस्तों। Discontinuous Reaction Series में पहला जो मिनरल होता है, the first mineral to crystallize in discontinuous reaction series is Mg olivine, magnesium rich वाला ओलिविन होता है, आपको बता चुका था। ओके, एमजी ओलिविन। उसके बाद दोस्तों लेटर ऑन क्या मिलेगा दोस्तों आपको, एफई ओलिविन मिलेगा। तो ये दोनों ओलिविन का ही है। उसके बाद दोस्तों आपको क्या मिलेगा दोस्तों, एमजी pyroxene मिलेगा। लेटर ऑन आपको दोस्तों एफई pyroxene, मतलब इसका दोस्तों आप समझ लीजिए इसका जो स्ट्रक्चर है और composition है दोस्तों, pyroxene के साथ दोस्तों स्ट्रक्चर एंड composition पूरा डिफरेंस रहेगा दोस्तों, स्ट्रक्चर एंड composition पूरा डिफरेंट रहेगा। यही है Discontinuous Reaction Series. और दोस्तों यहाँ पे with falling temperature olivine react with the liquid to form pyroxene. आपको बोल चुका हूं दोस्तों, पहले ओलिविन बनेगा, उसके बाद दोस्तों रिएक्शन हो जाएगा। ओके, किसके साथ दोस्तों, SiO2 के साथ, तो क्या बनेगा दोस्तों, pyroxene बनेगा। This will continue till whole of the olivine is converted into pyroxene, okay, under the ideal physiochemical condition. दोस्तों ये रिएक्शन तब तक चलता रहेगा जब तक दोस्तों बहुत सारे pyroxene crystallize नहीं बन जाता। ओके, पहले ओलिविन बन चुका है दोस्तों, ओलिविन के बाद दोस्तों रिएक्शन अगर टेम्परेचर ड्रॉप डाउन करेगा दोस्तों, ओके, एक magma चैम्बर में ऐसे बनेगा दोस्तों। देखिए पहले ये ओलिविन बन गया, ओके, लेकिन ये रॉक ओलिविन बनने के बाद दोस्तों इसके साथ दोस्तों SiO2 के साथ मिल जाएगा, तो ये ओलिविन टोटल दोस्तों pyroxene में कन्वर्ट हो जाएगा। और भी अगर ये रिएक्शन चल, चलता है दोस्तों pyroxene, इसके साथ अगर और भी magma रहेगा दोस्तों, मेल्ट रहेगा, तो ये pyroxene फिर से दोस्तों इस मेल्ट के साथ रिएक्शन करेगा। दोस्तों ये रिएक्शन करते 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 दोस्तों आपको आगे देखने को मिलेगा। ओके, तो this two mineral thus related by reaction, मतलब कि ओलिविन और दोस्तों सिलिका जो मेल्ट होता है दोस्तों, ये दोस्तों क्या बनाता है, pyroxene. ओके, तो इनको हम क्या बोलते हैं दोस्तों, reaction pair. This two mineral olivine and pyroxene are यहाँ पे क्या है दोस्तों, reaction pair. Mineral which one connected by the reaction often exhibit incongruent melting. Okay, तो हाँ दोस्तों Discontinuous Reaction Series में आपको Congruent melting देखने को मिलेगा। इसका मतलब कि जो मतलब कि इनिशियल प्रोडक्ट है और जो फाइनल प्रोडक्ट है आपको डिफरेंट देखने को मिलेगा। Okay, they have no definite melting point but on heating up into some other mineral liquid. हाँ दोस्तों, जो इनिशियली ये दोस्तों Congruent melting, दोस्तों इनिशियली क्या था, इनिशियल प्रोडक्ट ओलिविन, ओके, लेटर ऑन दोस्तों pyroxene, उसके बाद दोस्तों amphibole. Okay, discontinuous reaction series में ये जो फाइनल प्रोडक्ट आपका दोस्तों क्या बनेगा, कुछ आपका बायोटाइट यहाँ पे, उसके बाद दोस्तों आपका के feldspar, क्वार्ट्ज। लेकिन आप मेल्टिंग जब करोगे दोस्तों यहाँ पे इनकॉन्ग्रुएंट मेल्टिंग हो जाएगा। इनकॉन्ग्रुएंट के मेल्टिंग के कारण दोस्तों यहाँ पे आपको डिफरेंट डिफरेंट आपको जो इनिशियल ओलिविन लिए थे दोस्तों आपको ओलिविन नहीं मिलेगा इनकॉन्ग्रुएंट मेल्टिंग के कारण। ओके, तो ये, ये इनकॉन्ग्रुएंट मेल्टिंग जो इनिशियल प्रोडक्ट रहता है दोस्तों, इनिशियल सॉलिड प्रोडक्ट रहता है, उसको अगर आप मेल्ट करोगे, हम crystallization के बारे में पढ़ रहे थे दोस्तों, टेम्परेचर ड्रॉप डाउन कर रहे थे, लेकिन यहाँ पे अगर टेम्परेचर आप ऑफ भी करोगे दोस्तों मेल्टिंग हो जाएगा, तो इनकॉन्ग्रुएंट मेल्टिंग होगा दोस्तों। Okay, in this way Mg pyroxene get converted to Fe pyroxene and then to amphibole. दोस्तों यहाँ पे ये बता रहा है कि कैसे Mg olivine pyroxene को कन्वर्ट हो रहा है, pyroxene, अ, कैसे दोस्तों amphibole को कन्वर्ट हो रहा है, और उसके साथ दोस्तों composition तो चेंज हो रहा है, उसके साथ दोस्तों फॉलिंग टेम्परेचर तो स्ट्रक्चर भी दोस्तों चेंज हो रहा है। If the reaction between the reaction pair is hindered और absent, the intermediate mineral will remain absent. दोस्तों कभी-कभी क्या होता है कि दोस्तों ये वोल्केनिज्म हो रहा है, magma यहाँ पे है दोस्तों, ओलिविन बन रहा है, ओके ओलिविन बन रहा है, लेकिन गलती से भी ये magma दोस्तों क्या हो रहा है, सडनली मतलब कि magma राइज कर गया दोस्तों आपके सॉरी अर्थ के सरफेस के ऊपर, यहाँ पे आपको ओलिविन देखने को मिल रहा है, लेकिन ओलिविन, ओलिविन के बाद दोस्तों pyroxene देखने को मिलता, लेकिन क्या है कि ये magma जो था दोस्तों ये सडनली वोल्केनिज्म के कारण दोस्तों अर्थ के बाहर आ गया। तो दोस्तों ओलिविन तो अभी इतना कम टेम्परेचर में pyroxene नहीं बन पाएगा दोस्तों, आपको क्या मिलेगा दोस्तों यहाँ पे क्वार्ट्ज डायरेक्टली मिलेगा। इसका मतलब क्या है दोस्तों, यहाँ पे इंटरमीडिएट जो composition है दोस्तों यहाँ पे आपको कुछ भी देखने को मिलेगा नहीं। If the reaction between the reaction pair मतलब olivine and pyroxene is absent, then intermediate mineral will be absent. In this type of crystallization, an early form mineral will be occur. Early form mineral क्या है दोस्तों, quartz. Early form mineral will be occur at, uh, late magma stage mineral. That means olivine and pyroxene may occur with quartz. देखिए दोस्तों पहले ओलिविन मिल रहा था, लेकिन वोल्केनिज्म के कारण दोस्तों ये ऊपर आ गया, तो दोस्तों आपको उस टाइम तो pyroxene नहीं बन सकता ना इतना कम टेम्परेचर में, तो सडनली स्लो रैपिड कूलिंग के कारण यहाँ पे क्वार्ट्ज बन जाएगा दोस्तों। और कभी-कभी ओलिविन रॉक के साथ दोस्तों आपको कभी-कभी दोस्तों क्वार्ट्ज देखने को मिलेगा, और सॉरी ओलिविन pyroxene, जनरली pyroxene के साथ देखने को मिलता है, ओलिविन के साथ स्टेबल नहीं है बाय द वे, क्योंकि ओलिविन अंडर सैचुरेटेड रॉक है। Okay, in this case quartz is called and release mineral. Okay, अगर pyroxene के साथ क्वार्ट्ज देखने को मिल रहा है, ओके amphibole के साथ क्वार्ट्ज देखने को मिल रहा है, तो दोस्तों वहां उसके अंदर कोई इंटरमीडिएट मिनरल नहीं मिल रहा है, तो इसको हम क्या बोलेंगे दोस्तों, रिलीज मिनरल बोलते हैं। ओके, रिलीज मिनरल हम इसको बोलते हैं।
Rock containing release mineral in one sense abnormal because unsaturated mineral may be present along with saturated or oversaturated mineral. Okay, देखिए दोस्तों अभी क्या बताया दोस्तों, ओलिविन, ओलिविन एंड जो pyroxene आपको बताया, ये इसके साथ दोस्तों आपको क्वार्ट्ज देखने को मिलेगा। ओके, क्वार्ट्ज, क्वार्ट्ज आपको देखने को मिलेगा। ओलिविन जो pyroxene होते हैं दोस्तों ये अंडर सैचुरेटेड, ये दोस्तों आपका ओवर सैचुरेटेड मिनरल है, ओवर सैचुरेटेड। ओलिविन pyroxene क्या है, अंडर सैचुरेटेड। तो इस केस में दोस्तों आपको एक ओवर सैचुरेटेड रॉक के साथ अगर ऐसा डालियोमॉर्फिक एक्टिविटी हो रहा है, मतलब कि अगर रिलीज मिनरल जनरेट हो रहा है दोस्तों, तो आपको ओलिविन के साथ दोस्तों कभी-कभी क्वार्ट्ज, ओलिविन pyroxene के साथ क्वार्ट्ज देखने को मिलेगा दोस्तों। इसको हम क्या बोलते हैं, ओके, मतलब कि एक अंडर सैचुरेटेड रॉक के साथ इस केस में आपको सैचुरेटेड रॉक मिलेगा। Rock in which release mineral and reaction constituent are predominant have been called dialemorphic दोस्तों। देखिए रॉक, रॉक दोस्तों पहले ओलिविन बन रहा है, ओलिविन बन रहा है, उसके साथ दोस्तों आपको pyroxene बन रहा है दोस्तों। ओके, pyroxene के बाद दोस्तों आपको amphibole देखने को मिल रहा है। ओके, amphibole देखने को, तो ये अगर आपको ऐसे सीक्वेंस में रॉक मिल रहा है, rock in which release and reaction, reaction constituent are predominant, then this is called what, dialemorphic दोस्तों। ओके, डालियोमॉर्फिक यही है दोस्तों। So in each mineral of discontinuous series itself a member of continuous series. हाँ दोस्तों आपको यहाँ पे थोड़ा बताना था दोस्तों, ओलिविन पहले बन रहा है, उसके बाद दोस्तों हमारा pyroxene बन रहा है, लेकिन ओलिविन तो बन रहा है, लेकिन पहले एमजी ओलिविन बनता है, उसके बाद दोस्तों एफई ओलिविन बनता है, और दोस्तों आपका उसके लास्ट में आपको pyroxene बनता है दोस्तों। pyroxene मतलब पहले एमजी pyroxene बनता है, उसके बाद एफई pyroxene बनता है दोस्तों। तो ओलिविन के अंदर दोस्तों आपको यहाँ पे क्या मिलेगा दोस्तों, Continuous रिएक्शन मिलेगा। लेकिन ओलिविन के pyroxene के अंदर दोस्तों ये दोस्तों एक Continuous रिएक्शन यहाँ पे लेकिन डिसकंटिन्यूअस हो जाएगा। यहाँ पे नीचे दोस्तों आपका जो amphibole बनेगा ये दोस्तों डिसकंटिन्यूअस amphibole. ओके, तो each member of discontinuous series, ये दोस्तों एक Discontinuous Series का मेंबर है, लेकिन itself a member of continuous. अंदर दोस्तों वो मतलब कि कंटिन्यूअस करेंगे, एमजी ओलिविन पहले एफई ओलिविन, ये दोस्तों कंटिन्यूअस है, लेकिन जब ब्रेक कर जाएगा एफई ओलिविन के बाद दोस्तों जब स्ट्रक्चर चेंज हो जाएगा तो ये डिसकंटिन्यूअस हो जाएगा। ओके, उसके बाद दोस्तों हम Continuous reaction series के बारे में पढ़ते हैं दोस्तों। ऑन दी अदर हैंड, ये हैंड के बारे में हम पढ़ लिए दोस्तों, ये हैंड के बारे में अभी हम पढ़ना है दोस्तों। यहाँ पे अनर्थाइट मिलता है, अनर्थाइट जो टॉप मोस्ट होता है, हाई टेम्परेचर में बनता है। ये दोस्तों अल्बाइट मिलता है यहाँ पे, albite. Okay, on the other hand a member of continuous series is in in continuous reaction with the liquid form which it has been crystallized and its composition is continuously being modified. दोस्तों ये अनर्थाइट पहले मिनरल है Continuous reaction series का, लेकिन जैसे ही यहाँ पे टेम्परेचर ड्रॉप डाउन करेगा दोस्तों, यहाँ पे जैसे ही आपको टेम्परेचर ड्रॉप डाउन देखने को मिलेगा दोस्तों, अनर्थाइट और नहीं मिलेगा, अनर्थाइट के बदले में दोस्तों आपको बायोटोनाइट मिलेगा, बायोटोनाइट।
नाइट आपको देखने को मिलेगा। ओके, बायोटोनाइट देखने को मिलेगा। तो इसका दोस्तों अनोर्थाइट का जो स्ट्रक्चर है बायोटोनाइट का भी सेम स्ट्रक्चर है, लेकिन यहाँ पे दोस्तों सीए कंटेंट थोड़ा कम हो जाते हैं दोस्तों, एनए कंटेंट यहाँ पे बढ़ जाते हैं, बस उतना ही। ओनली सीए के बदले में एनए आ जाएगा बस स्ट्रक्चर में, और दोस्तों स्ट्रक्चर कुछ चेंज नहीं होगा, ओनली कॉम्पोजिशन यहाँ पे दोस्तों आपको चेंज देखने को मिलेगा। In this case anorthite crystallize out fast followed by bytownite. पहले दोस्तों अनोर्थाइट crystallize करेगा, उसके बाद दोस्तों bytownite. The mineral which are connected with this series exhibit congruent melting. ये जो मिनरल थे दोस्तों इनकॉन्ग्रुएंट मेल्टिंग था, इनकॉन्ग्रुएंट मेल्टिंग। ये जो मिनरल जो Continuous Reaction Series में आप देखोगे दोस्तों, इन्होंने दोस्तों Congruent melting दिखाएंगे दोस्तों, Congruent melting आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। लेकिन क्या है दोस्तों, पहले अल्बाइट था, अगर इसको मेल्ट करोगे दोस्तों, जैसे ही Na यहाँ पे, जैसे ही टेम्परेचर आप ड्रॉप डाउन कर रहे हो दोस्तों Na इंक्रीज कर रहा है, ऐसे ही टेम्परेचर जैसे इंक्रीज करोगे दोस्तों Ca इंक्रीज होता हुआ नजर आएगा। तो ये दोस्तों Congruent melting. ओके, जो फाइनल प्रोडक्ट, जो इनिशियल प्रोडक्ट और दोस्तों फाइनल प्रोडक्ट इतना डिफरेंस नहीं होंगे magma चैम्बर में। Okay, in continuous reaction series the structure develop in plagioclase anorthite at the centre and albite at the periphery are called corona और जोनिंग स्ट्रक्चर। जोनिंग स्ट्रक्चर के बारे में आपको आइडिया दे चुका हूं दोस्तों। इन Continuous Reaction Series पहले क्या बनता है दोस्तों, अनोर्थाइट बनता है, अनोर्थाइट बनता है दोस्तों। जैसे ही टेम्परेचर ड्रॉप डाउन करेगा दोस्तों, इसका पेरीफेरी में दोस्तों आपको अल्बाइट देखने को मिलेगा, अल्बाइट ज्यादा एनए अल्बाइट, मतलब कि यहाँ पे दोस्तों आपको सीए देखने को मिलेगा, पेरीफेरी में दोस्तों आपको एनए देखने को मिलेगा। तो ये, ये स्ट्रक्चर को हम क्या बोलते हैं दोस्तों, zoning structure. Okay, zoning structure. तो जोनिंग स्ट्रक्चर आप जो देख रहे हो दोस्तों, ये जनरली आपको, अ, सॉरी Continuous Reaction Series में जनरली आपको देखने को मिलता है। ओके, Continuous Reaction Series में आपको जनरली जोनिंग स्ट्रक्चर देखने को मिलता है। ओके, तो यही है दोस्तों, तो यही था दोस्तों। उसके बाद हम एप्लीकेशन के बारे में डिस्कशन करते हैं दोस्तों। इसका एप्लीकेशन के फायदा क्या है, it gives order of crystallization of silicate mineral, high temperature mineral to low temperature mineral. दोस्तों क्या है कि आपको ऑर्डर ऑफ सीक्वेंस सीरीज मिल जाता है दोस्तों। पहले एमजी रिच मिनरल बनेगा दोस्तों, एमजी रिच, इस तरफ दोस्तों सीए रिच। ओके, जैसे ही आप टेम्परेचर ड्रॉप डाउन करोगे तो आपको सिलिका रिच आपको देखने को मिल जाएगा, इस तरफ दोस्तों आपको एनए रिच देखने को मिल जाएगा। ओके, जैसे ही आप टेम्परेचर ड्रॉप डाउन करोगे, यही है दोस्तों सीरीज। हाई टेम्परेचर इधर, हाई टेम्परेचर इधर लो दोस्तों लो टेम्परेचर। ओके, बस it gives, okay, it's gives an idea about mineral association of igneous rock. हाँ दोस्तों, एक मिनरल पे दोस्तों एमजी रिच जहां पे मिनरल होता है उसके साथ दोस्तों सीए मिनरल रहेगा, सिलिका रिच जो रॉक होता है दोस्तों उसके साथ एनए रिच के रिच मिलेगा दोस्तों। ये यहाँ पे हमें वही आइडिया देता है, it gives an idea about the mineral association. आप, आपको वो पूछेगा कि एमजी के साथ दोस्तों सिलिका कम क्यों मिलता है, क्योंकि ये दोस्तों हाई टेम्परेचर मिनरल है एमजी वाला मिनरल, और सिलिका मिनरल दोस्तों लो टेम्परेचर मिनरल है। ओके, आपको तो मतलब कि रिलीज मिनरल के बारे में बता चुका हूं, लेकिन वो दोस्तों बहुत ही नेग्लिजिबल केस है। ओके, बहुत ही एक्सेप्शन केस में कभी-कभी हो जाता है, लेकिन जनरल दोस्तों कभी भी आपको हाइड ओलिविन के साथ, कभी भी ओलिविन के साथ आपको दोस्तों क्वार्ट्ज देखने को नहीं मिलेगा। ओलिविन के साथ दोस्तों क्वार्ट्ज देखने को नहीं मिलेगा। ओके, तो इसके बारे में ये आइडिया देता है क्योंकि हाई टेम्परेचर ओलिविन के साथ यहाँ पे इस तरफ अनॉर्थाइट देखने को मिलेगा। ओलिविन के साथ दोस्तों आपको ये क्या है दोस्तों, ये ओके, ये दोस्तों आपका olivine, pyroxene, amphibole, biotite, okay, ये दोस्तों आपका अनॉर्थाइट। ओके, तो ओलिविन के साथ देखिए दोस्तों अनॉर्थाइट आपको अच्छे से देखने को मिलेगा। पायरोजिन के साथ दोस्तों बायोटोनाइट आपको देखने को मिलेगा। amphibole के साथ दोस्तों वही सेम। ओके, तो जितना आप यहाँ पे दोस्तों ग्रेटर टेम्परेचर में आपको MG rich material, CA rich material देखने को मिलता है। लेसर टेम्परेचर में आपको सिलिका रिच मिनरल आपको देखने को मिलता है। सिलिका के साथ के रिच मिनरल आपको देखने को मिल जाएंगे दोस्तों। Okay, also it, it illustrate how a single magma may solidify as a single rock type और may gives rise to multiple rock type. Obvious दोस्तों पहले ओलिविन होता है दोस्तों, उसके बाद multiple rock, pyroxene, amphibole. Okay, उसी हिसाब से दोस्तों आपको देखना पड़ेगा। Okay, it tells about the stability of mineral. Early form mineral are less stable than late form mineral. Okay, तो क्या है कि दोस्तों अर्ली फॉर्म मिनरल, देखिए दोस्तों अर्थ सरफेस में, अर्थ सरफेस में अर्ली जो फॉर्म मिनरल होता है हाई टेम्परेचर में बनते हैं दोस्तों, ग्रेट डेप्थ में। ओके, यहाँ पे दोस्तों लो लेटर लेट स्टेज क्वार्ट्ज आपको यहाँ पे देखने को मिलता है। ये दोस्तों लो टेम्परेचर में देखने को मिलता है। ओके, जैसे ये हाई टेम्परेचर मिनरल, जैसे ये ओलिविन अर्थ के सरफेस की आ जाएगा दोस्तों, क्या स्टेबल रह पाएगा क्या? क्योंकि इसका टेम्परेचर एनवायरनमेंट दोस्तों डेप्थ में था, ये बहुत ग्रेट डेप्थ में फॉर्मेशन हो, मतलब कि होता हुआ मिनरल है। लेकिन अगर इसको आप अर्थ के सरफेस पे ले आओगे, ये लो टेम्परेचर एनवायरनमेंट में ले आओगे, तो ये स्टेबल नहीं बन पाएगा। Olivine only stable in high temperature environment, quartz is stable in low temperature environment, K feldspar is stable in low temperature environment. Okay, तो आपको यहाँ पे स्टेबिलिटी ऑर्डर देखने को मिल जाएगा। जिसका पास दोस्तों एमजी रिच होता है वो दोस्तों ग्रेट टेम्परेचर, ग्रेट डेप्थ में, ग्रेट टेम्परेचर में दोस्तों वो स्टेबल है। लेकिन कुछ मिनरल दोस्तों सिलिका रिच जो मिनरल होते हैं सालो डेप्थ में वो स्टेबल है। बस स्टेबिलिटी ऑर्डर के बारे में आपको समझ में आ गया। Okay, early form mineral are more dense. General दोस्तों Bowen's Reaction Series में ओलिविन सबसे ज्यादा डेंस होता है, ओलिविन बहुत ही डेंस होता है। लेकिन उसके बाद दोस्तों pyroxene, उसका स्पेसिफिक ग्रेविटी आप नाप सकते हो। लेकिन रॉक के बारे में हम बोल रहे थे दोस्तों ओलिविन दोस्तों इसके अनॉर्थाइट के साथ मिलेगा, ये दोस्तों इसके साथ मिलेगा, ओके plagioclase के साथ मिलेगा, amphibole दोस्तों plagioclase के साथ मिलेगा दोस्तों, ये रॉक बनेगा। तो इनिशियल जो अर्ली फॉर्म रॉक होते हैं, ओके अर्ली फॉर्म जो रॉक होते हैं जनरली मोर डेंस, ये याद रखना। ओके, क्योंकि वो ग्रेट डेप्थ में फॉर्मेशन हो रहे हैं, एमजी रिच है। ओके, तो एमजी रिच मटेरियल जो होते हैं दोस्तों बहुत ही हाईली डेंसिटी हो, होते हैं, इसीलिए ग्रेट डेप्थ में स्टेबल हो, स्टेबिलिटी मेंटेन कर पाते हैं। लेकिन लेसर डेप्थ में वो थोड़ा लेस डेंस आपको, late form mineral are less stable, okay sorry less dense. Okay, तो यही है दोस्तों, the atomic structure become more complicated from early form mineral like olivine to the mineral like quartz, zeolite. दोस्तों इनका जो भी आप लेट स्टेज मिनरल देख रहे हो, ओके सो जो भी अर्ली स्टेज मिनरल जैसे कि ओलिविन जो भी आप देख रहे हैं, इनका दोस्तों एटॉमिक स्ट्रक्चर थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड रहता है। क्वार्ट्ज का दोस्तों बहुत ही सिंपल एटॉमिक स्ट्रक्चर रहता है दोस्तों। ओके, आप समझ चुके होंगे। जो अर्ली फॉर्म मिनरल होते हैं उनका एटॉमिक स्ट्रक्चर बहुत ही मोर कॉम्प्लिकेटेड होता है। जो लेट स्टेज मिनरल होते हैं क्वार्ट्ज, जियोलाइट, इनका दोस्तों बहुत ही सिंपल होता है। डीमेरिट क्या है दोस्तों, यहाँ पे सभी मिनरल के बारे में नहीं बोला गया है। ओके, डीमेरिट यही है दोस्तों, यहाँ पे आपको olivine, pyroxene, amphibole, most common mineral जो भी दोस्तों सीक्वेंस जिनका होता है दोस्तों उसके बारे में बताया गया। लेकिन इपिडोट कैसे फॉर्मेशन होता है, जिरकॉन कैसे फॉर्मेशन होता है, ये भी तो सिलिकेट मिनरल है ना, तो इनके फॉर्मेशन के बारे में यहाँ पे कुछ भी बताया नहीं दोस्तों। feldspar कैसे फॉर्मेशन होता है इसके बारे में कुछ भी बताया नहीं, बस यही उसका डिमेरिट है। ओके, शायद आप Bowen's Reaction Series आप क्लियर हो चुके हो। Bowen's Reaction Series जस्ट याद रखना, पहले हमारा ओलिविन फॉर्मेशन होता है दोस्तों। ओके, जैसे ही टेम्परेचर ड्रॉप डाउन करेगा pyroxene formation होगा, एमजी pyroxene, एफई pyroxene. उसके बाद दोस्तों आपका amphibole formation होगा, amphibole. ओके, मैं एक ही डायग्राम में बताने की कोशिश करूंगा। amphibole के बाद दोस्तों आपका बायोटाइट फॉर्मेशन होगा, बायोटाइट फॉर्मेशन होगा। बायोटाइट के बाद आपका दोस्तों क्या फॉर्मेशन होगा, के feldspar. ओके, उसके नीचे दोस्तों आपका मॉस्कोवाइट, मॉस्कोवाइट फॉर्मेशन होगा। और भी टेम्परेचर अगर ड्रॉप डाउन करेगा तो दोस्तों आपका क्वार्ट्ज फॉर्मेशन होगा। ये दोस्तों आपका क्या था, discontinuous reaction series, discontinuous reaction series है। ओके, यहाँ पे जनरली हाई डेंसिटी मिनरल, ये दोस्तों olivine high dense mineral, high dense mineral. लेकिन जैसे ही आप ड्रॉप डाउन करोगे दोस्तों लेस डेंस मिनरल आपको देखने को मिलेगा, लेस डेंस मिनरल आपको देखने को मिलेगा। जो Discontinuous reaction series होते हैं दोस्तों, यहाँ पे जनरली आपको structure are same, sorry structure and composition, structure and composition, composition are different, are different. Okay, लेकिन यहाँ पे देखिए दोस्तों, एक हमारा इनिशियली <coughs> सॉरी ओलिविन एंड आपका अनॉर्थाइट यहाँ पे फॉर्मेशन होता है, अनॉर्थाइट। ओके, लेटर आपका बायोटोनाइट। उसके बाद दोस्तों टेम्परेचर और भी ड्रॉप डाउन करेंगे तो दोस्तों आपका लाब्राडोराइट, ओके, और भी टेम्परेचर ड्रॉप डाउन करेंगे तो आपका ओलिगोक्लेज, अंडेसाइन, ओलिगोक्लेज एंड आपका दोस्तों अल्बाइट। ओके, तो दोस्तों यही है, ये आपका continuous reaction series, continuous reaction series. यहाँ पे क्या होता है Continuous reaction series में दोस्तों, आपका structure same throughout the reaction but composition different, structure same composition different. दोस्तों यहाँ पे आपको ग्रेटर टेम्परेचर में आपको सीए का composition ज्यादा देखने को मिलेगा, अब ले, लेटर टेम्परेचर में दोस्तों लो टेम्परेचर में आपको Na का composition ज्यादा देखने को मिलेगा। ओके, यही है दोस्तों सीरीज। यहाँ पे आपको क्या देखने को मिल रहा है, एमजी रिच देखने को मिल रहा है यहाँ पे दोस्तों।